बच्चों, आज हम लोग सीखेंगे एग्जाम्पल 3.2 cengage का, की बुक का, MECHANICS 1 का, वेक्टर का सवाल है। तो देखिए इसमें कहता है ग्रेटेस्ट और least resultant of two forces acting at a point is 10, यानी ग्रेटेस्ट और लीस्ट फोर्स। ग्रेटेस्ट देखिए कब होगा, जब दो फोर्स का एडिशन करेंगे। लीस्ट कब होगा, जब हम सब्सट्रैक्शन करेंगे। तो कहता है अगर उनका फोर्स बढ़ा दिया जाए 3 न्यूटन से, दोनों का इंडिविजुअल, तो find the resultant of new force when acting at a point at an angle 90 degree with each other. तो देखिए इसको कैसे करेंगे, मैं समझाता हूं। क्वेश्चन में दिया गया है कि ग्रेटेस्ट, देखिए मान लें कि हम वेक्टर ए और बी हैं और उनका ग्रेटेस्ट रिजल्टेंट कब हो, क्या होगा। तो ग्रेटेस्ट रिजल्टेंट तभी होगा जब उनको हम ऐड करेंगे, और ये 10 न्यूटन हमें क्वेश्चन में दिया गया है। और अगर हम बात करें इनका लीस्ट का, तो लीस्ट जो है रिजल्टेंट कब होगा, जब इनका सब्सट्रैक्शन होगा, यानी कि ए माइनस बी और वो 6 न्यूटन हो जाएगा। अब कहता है कि अगर हम इसको देखिए, अब हमें तो पता नहीं कि क्या है ए और बी, तो ए और बी को क्या कर दें हम, सॉल्व कर लें। कैसे, A plus B is equal to 10 और A minus B is equal to 6। तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा कि ये हम ए और बी फाइंड कर पाएंगे। अगर हम ऐड कर दें दोनों को इक्वेशंस को, तो क्या हो जाएगा, two A is equal to sixteen, A की वैल्यू आ जाएगी 8, ए की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो बी आ जाएगा हमारा 2 न्यूटन। ठीक है, अच्छा अब यहाँ तक हो गया। अब कह रहा है कि अगर हम <clears throat> उनके जो वैल्यू हमारी आई है ए की और बी की, उसमें अगर हम बढ़ा दें 3 न्यूटन का फोर्स, तो अब ए डैश हो जाएगा एट प्लस थ्री, यानी कि 11 न्यूटन हो जाएगा। ऐसे बी वाले में बढ़ा देंगे तो नया कितना हो जाएगा, 5 न्यूटन, क्योंकि दोनों में 3-3 न्यूटन का इंक्रीज कर दिया है। अब क्वेश्चन में ये कहता है कि इनका नया रिजल्टेंट क्या होगा अगर वो दोनों परपेंडिकुलर में है, अगर वो दोनों परपेंडिकुलर में है तो यानी 90 डिग्री पे, तो हम क्या कर लेंगे, आ, इसका रिजल्टेंट फाइंड करेंगे। तो रिजल्टेंट फाइंड करने का तरीका हमें पता है, अगर दो वेक्टर 90 डिग्री में है तो उनको सीधे जो है इस तरह से फाइंड कर सकते हैं, यानी 11 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर, और जो आंसर आएगा ये लगभग 146 का अंडर रूट आएगा, ये न्यूटन में आंसर हो जाएगा। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 3.2। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 3.3 में हमें क्वेश्चन में कहा गया है बच्चों कि कि 3.3 में सॉरी कि two equal forces have their resultant equal to each other, यानी दो फोर्सेस का जो रिजल्टेंट है वो इक्वल है, यानी कि जो दो फोर्स लग रहे हैं वो भी इक्वल हैं और जो रिजल्टेंट आ रहा है वो भी इक्वल है। तो कह रहा है कितने एंगल पर, अगर ऐसा हो रहा हो तो कितने एंगल पर वो इंक्लाइन करेंगे। तो देखिए बहुत ही आसान है, समझाता हूं मैं। सबसे पहले देखें कि हमारे पास 3.3 में कह रहा है कि एक फोर्स है F, यानी एक वेक्टर है जो कि F force का है, ठीक है। ऐसे ही दूसरा वेक्टर है जिसमें F force लग रहा है। अगर इनका रिजल्टेंट भी F ही हो तो ये ऐसा कब होगा, यानी कितने एंगल पर इंक्लाइन कर रहे होंगे। तो देखिए फार्मूला हमारे पास क्या होता है, A square plus B square plus two A B cos theta. मान लें कि थीटा एंगल पर इंक्लाइंड है, तो रिजल्टेंट हमको क्वेश्चन में दिया है F, तो इसका क्या हो जाएगा F square plus F square plus two F F रखेंगे, टू एफ स्क्वायर और कॉस थीटा। अब देखें यहाँ से क्या निकलेगा, टू एफ स्क्वायर, और ये टू एफ स्क्वायर है ही है हमारे पास कॉस थीटा, ठीक है। यहाँ से देखें अगर हम इसका अंडर रूट हटा दें अगले स्टेप में तो एफ स्क्वायर हो जाएगा, तो two F square is equal to two F square cos theta. ये टू एफ स्क्वायर जब इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का। अगर हम चाहें तो एफ स्क्वायर सब में से कॉमन भी ले सकते हैं और कॉमन लेकर के कैंसिल कर दें, तो यहाँ बचेगा वन, यहाँ बचेगा टू, यहाँ बचेगा टू और यहाँ बचेगा कॉस टू कॉस थीटा। अब देखिए यहाँ पर ये टू अगर कॉमन ले लें तो क्या बन जाएगा हमारा, one is equal to two one plus cos theta. बस अब टू को नीचे ले आओ तो one by two is equal to one plus cos theta. अब वन बाई टू क्या होता है, वन बाई टू होता है कॉस में, सॉरी ये देखिए अभी यहाँ पर और भी कुछ करना है, ये ब्रैकेट ओपन करो, वन माइनस इधर ले आओ तो क्या हो जाएगा one by two minus one is equal to cos theta. अब ये आंसर क्या आएगा, माइनस का वन बाई टू। देखिए माइनस का वन बाई टू हमारा होता है कॉस वन ट्वेंटी की वैल्यू, है ना, कॉस वन ट्वेंटी की value minus one by two होती है। अब कैसे होती है देखिए समझ लीजिए, ये नाइन्टी होता है, ये वन एट्टी होता है, ये वन टू सेवेंटी होता है, थ्री सिक्सटी। अब अगर हम इसको कह दें कि कॉस नाइन्टी प्लस थर्टी लिखा जा सकता है कॉस वन ट्वेंटी को, कॉस वन ट्वेंटी को नाइन्टी प्लस थर्टी लिखा जा सकता है, यानी यहाँ पर आ गया कॉस। तो जब चूंकि नाइन्टी होता है तो कॉस को हम लोग क्या लिख देते हैं, साइन, ठीक है। और यहाँ पर जो है साइन हमारा माइनस होता है, यहाँ, यहाँ तो सारे ही प्लस होते हैं मैथमेटिक के हिसाब से।
और यहाँ साइन हमारा माइनस होता है, तो जब साइन माइनस होगा तो यहाँ माइनस लग जाएगा। ये घर साइन का नहीं है, साइन माइनस होता है, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा यहाँ पर, साइन थर्टी, जब साइन थर्टी होगा तो क्या बनेगा यहाँ पर, देखिए साइन थर्टी जब होगा तो बन जाएगा इसमें, यहाँ पर जो है, अच्छा शायद मैंने यहाँ साइन बता दिया, यहाँ जो कॉस होता है वो माइनस होता है, ठीक है, चूंकि कॉस हमारा यहाँ पहुँच गया ना, कॉस यहाँ माइनस होता है, माइनस लगा दिया, और कॉस का चेंज हो जाता है साइन में, 90 जब होता है तो कॉस का साइन में चेंज होता है, तो साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन बाई टू। तब यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, कॉस, अ, अ, ये कॉस वन थर्टी, यानी कि थर्ड, ये जो आपका कॉस वन ट्वेंटी की जो वैल्यू है ये यहाँ पर आ जाएगा हमारा वन ट्वेंटी। तो इसका मतलब थीटा की वैल्यू क्या आ गई, वन ट्वेंटी। यानी ये कब होगा, जब वो दोनों फोर्स वन ट्वेंटी डिग्री के एंगल पर इंक्लाइन करेंगे। अब हम बात कर लेते हैं एग्जाम्पल 3.4 की। ये भी आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कहा गया है कि two forces whose magnitude are in ratio three. देखिए दो फोर्सेस हैं जिनका मैग्नीट्यूड थ्री और फाइव है, ठीक है, दो फोर्सेस हैं जिनका मैग्नीट्यूड थ्री और फाइव है, और उनका रिजल्टेंट जो क्वेश्चन में कह रहा है वो ट्वेंटी एट न्यूटन दिया है, ठीक। तो कहता है कि उनके अलग-अलग जो है वो फोर्स बताइए, बस यही पूछ रहा है, दोनों के फोर्स बताइए, और इंक्लिनेशन का उन जो एंगल इंक्लिनेशन है वो सिक्सटी डिग्री पर दे रखा है हमें, तो यानी थीटा की वैल्यू सिक्सटी डिग्री। अब देखिए रेशियो में हमको दिया है, तो रेशियो में जब भी दिया होता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको x मानना पड़ेगा एक रेशियो जिसमें थ्री एक्स जो है हो जाएगा पहला वाला, ये मैथमेटिक्स में आपने बहुत किया होगा, फाइव एक्स हो जाएगा दूसरा वाला, क्योंकि ये रेशियो में है ना, तो हमको एक मानना पड़ेगा कि x जो है इनका रेशियो का, अ, वैल्यू है, जिसमें थ्री एक्स और फाइव एक्स इनके वैल्यूज हो जाएंगी दोनों वेक्टर का। अब फार्मूला लगा देंगे, r is equal to under root a square plus b square plus two a b cos sixty degree. R की वैल्यू ट्वेंटी एट है, ए की वैल्यू थ्री एक्स स्क्वायर करेंगे तो नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बी हो जाएगा twenty five x square plus two a b, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, ठीक है। और कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, तो जो साइन थर्टी की वैल्यू होती है वही कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है, ठीक है। अब ट्वेंटी एट का स्क्वायर कर लेंगे या देख लेंगे, हो सकता है स्क्वायर रूट यहाँ आ जाए तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
यहाँ पर एक x भी तो रहेगा, थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स स्क्वायर भी तो रहेगा, एक्स स्क्वायर छूट गया। अब देखिए नाइन एक्स स्क्वायर और ट्वेंटी फाइव एक्स ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी फोर एक्स स्क्वायर, ये फिफ्टीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा सॉल्व करने पर। तो यह कितना आ जाएगा, nine forty nine x square. हाँ, इसका स्क्वायर रूट निकल रहा है तो ट्वेंटी एट का स्क्वायर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सेवन एक्स, तो ट्वेंटी एट यानी x की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी एट अपॉन सेवन यानी कि फोर आ जाएगी। अब हम फोर जब हमारा आ गया तो a हम आसानी से निकाल सकते हैं, b भी निकाल सकते हैं। तो a कितना हो जाएगा ट्वेल्व न्यूटन, b कितना हो जाएगा ट्वेंटी न्यूटन। बस यही फाइंड करना था। तो उम्मीद है बच्चों आपको समझ में आया होगा। Good bye.